Gyanvapi मस्जिद और कुतुब मीनार से जुड़े विवाद के बीच भारत में कुओं या तालाबों वाली प्राचीन प्रमुख मस्जिदों का गोपनीय सर्वेक्षण करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के समक्ष एक याचिका दायर की गई है। दो अधिवक्ताओं द्वारा दायर याचिका में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जरिए सौ साल से अधिक पुरानी प्रमुख मस्जिदों के तालाबों और कुओं से वुजू के स्थानांतरित करने के लिए निर्देश देने की भी मांग की गई है। जनहित याचिका में मांग की गई है कि सुप्रीम कोर्ट भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण या किसी अन्य संस्था को आदेश दें कि वो इन मस्जिदों का सर्वे करें। इसके अलावा सौ साल से अधिक पुरानी मस्जिदों में तालाबों और कुओं से वजू को स्थानांतरित करने के लिए भी निर्देश जारी करें। वजू एक इस्लामी प्रक्रिया है जिसे मस्जिदों में प्रवेश से पहले शरीर के अंगों को साफ करने के लिए अपनाई जाती है। दायर की गई जनहित याचिका में कहा गया है कि ऐसे मस्जिदों का गोपनीय सर्वेक्षण किया जा सकता है ताकि वहां से यदि कोई अवशेष मिले तो अनावश्यक सांप्रदायिक तनाव और धार्मिक भावनाओं को आहत करने से बचा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट में यह जनहित याचिका अधिवक्ता शुभम अवस्थी की ओर से अधिवक्ता विवेक नारायण शर्मा के जरिए दायर की गई है। याचिका में आगे कहा गया है कि मध्यकालीन युग में मुस्लिम आक्रमणकारियों ने कई हिंदू, जैन, सिख और बौद्ध मंदिरों को अपवित्र कर दिया था। याचिकाकर्ताओं के अनुसार सर्वेक्षण गोपनीय के साथ किए जाए ताकि यदि कोई अवशेष मिले तो अनावश्यक सांप्रदायिक घृणा और धार्मिक भावनाओं को आहत करने से बचा जा सके। जनहित याचिका दिल्ली एन सी आर के अधिवक्ता शुभम अवस्थी और सप्तश्री मिश्रा ने अधिवक्ता विवेक नारायण शर्मा द्वारा दायर की है। इसमें दावा किया गया है कि वाराणसी के ज्ञानवापी परिसर में तालाब कुबे में एक शिवलिंग पाया गया था। याचिका में यह भी कहा गया है कि जहां मुसलमान वजू करते हैं, जो प्रथा कई दशकों से जारी है, ये पवित्र शिवलिंग के प्रति जानबूझकर द्वेष और हिंदू देवी देवताओं के प्रति एक प्रतिशोध को दर्शाता है ताकि हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाई जा सके। जनहित याचिका में सौ साल से अधिक पुरानी प्रमुख मस्जिदों के तालाबों और कुओं से वजू को स्थानांतरित करने के लिए निर्देश देने की भी मांग की गई है। Bureau report, I P N.